So hello traders, Prashant Chaudhary this side. दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपना Demat Account खुलवा सकते हो, Demat Account आखिरकार होता क्या है। और दोस्तों अगर आप इस वीडियो के ऊपर पहली बार आए हो, इस चैनल को पहली बार देख रहे हो, तो मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ। ये जो वीडियो है ना, ये हमारा एक होने वाली ट्रेडिंग का एक पार्ट होने वाली, जिसका ये थर्ड डे वीडियो होने वाली। हम एक ट्रेडिंग का कोर्स बना रहे हैं, बिल्कुल जीरो लेवल से एडवांस लेवल तक सब कुछ मैं आपको सिखा रहा हूँ। अगर आप कोई भी कोर्स लेने की सोच रहे हो मत खरीदो, कहीं कोई और यूट्यूब चैनल मत देखो भाई। अगर आप ट्रेडिंग बिल्कुल जीरो लेवल से सीखना चाहते हो ना, तो उसकी पहली वीडियो देखो और अब तक देखते रहो। पहली दूसरी तीसरी डेली वीडियोस आ रही है, तो जाके देखो, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर आ जाइए और मैं आपको पूरा सब कुछ बताता हूं कि Demat Account आखिरकार दोस्तों होता क्या है। ठीक है, मैं आपको सारा कुछ इन डिटेल में बताऊंगा, जिससे कि आपको सारा कुछ बहुत अच्छे से समझ आएगा दोस्तों। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूं। देखो सबसे पहले हमें बता बात करना है कि Demat Account ही क्या होता है दोस्तों। जो Demat Account आपने सुना होगा भाई, Demat Account खुलवा लो, आप स्टॉक के अंदर खुलवा लो, धन के अंदर खुलवा लो, आप क्या कहते हैं जीरोधा के अंदर खुलवा लो, काइट के अंदर खुलवा लो, बहुत सारे हैं। मतलब कि आपने ग्रो का तो जरूर सुना होगा, ग्रो एप्लीकेशन, ये सारे के सारे जो है ना, ठीक है, ये सारे के सारे क्या हैं आपके Demat Account के ऐप है दोस्तों। ठीक है, अब Demat Account क्या होता है, देखो Demat Account जो होता है ना, इसके अंदर आप कोई भी शेयर है, कोई भी शेयर को आप बाय कर सकते हो, किसी भी शेयर को आप सेल कर सकते हो। एक ऐसी जगह है जहां पर आप शेयर को बाय और सेल कर सकते हो, कोई भी म्यूचुअल फंड ले सकते हो, कोई भी एसआईपी कर सकते हो, कोई भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। सारा कुछ आपको Demat Account के अंदर करना होता है। जो आपका फोन है उस फोन के अंदर Demat Account अगर आपके पास होगा, आपका अकाउंट बना होगा डीमेट के पास, तभी आप इसके अंदर शेयर खरीद सकते हो, बाय कर सकते हो, ट्रेडिंग कर सकते हो, स्कैल्पिंग कर सकते हो, इन्वेस्टिंग कर सकते हो, इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हो। सभी आप तब कर सकते हो जब आपके पास एक Demat Account होता है, होगा तो। लेकिन दोस्तों पहले ऐसा नहीं था, मैं आपको बताता हूँ, पहले ऐसा नहीं था। पहले क्या होता था, पहले सब कुछ ऑफलाइन था दोस्तों, ऑफलाइन था, पेपर वर्क होता था। पेपर वर्क मैं समझाता हूँ पेपर वर्क किस तरीके से होता था। देखो एक, एक जगह थी, जैसे आप N S C, B S C, आपको समझाऊंगा मैं। जैसे एनएससी एक जगह है, यहाँ पर बहुत सारे लोग, सारे लोग जाते थे ऑफलाइन, मतलब पैदल जाते थे अपने गाड़ी से पैदल, अपने ऑफ बिल्कुल लाइव वहाँ पे। और जैसे कि एक दो तीन चार पाँच इतने सारे लोग क्या हो गए, ये लोग क्या करने वाले हैं, अपना जो शेयर है उसको वो कुछ शेयर को खरीदना चाह रहे हैं, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इसको शेयर को अपना बेचना चाह रहे हैं। ठीक है, कुछ खरीदना चाह रहे हैं, कुछ लोग बेचना चाह रहे हैं। ठीक है, तो ये लोग यहाँ पर नेगोशिएशन करते थे, भाई मैं इसको चार सौ रुपये में बेचूंगा, वो कहते थे नहीं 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 मैं इसको साढ़े तीन सौ में ही खरीद सकता हूँ बस। तो बहुत नेगोशिएशन होने के बाद जैसे तीन सौ मतलब कि तीन सौ पचहत्तर रुपये में खरीद ले शेयर, इस तरीके से नेगोशिएशन होती थी ऑफलाइन। हाँ जी ऑफलाइन होती थी, आपने वेब सीरीज वगैरह के अंदर देखा होगा, आपको पता चलेगा। लेकिन भाई ये बहुत ही मतलब कि ऐसा था, बड़ा पेपर वर्क होता था, पेपर संभाल के रखने पड़ते थे। जो शेयर के पेपर होते ना, वो शेयर जो है पेपर पे लिख के देते थे। ठीक है, तो उसको पेपर को संभाल के रखना पड़ता था, तब जाके उसको शेयर आप बेच सकते हो, उससे खरीद सकते हो। ठीक है, तो ये बहुत झंझट था। लेकिन आने वाले टाइम में मतलब कि करीब 1992 के बाद, 1992 के बाद ये सारा कुछ क्या हो गया, मतलब कि ऑनलाइन आ गया सारी चीजें। तो इसलिए इसमें खुल गए Demat Account.
अब क्या है, आपको कहीं जाना नहीं, कहीं आना नहीं, अपने फोन के अंदर ऐप को डाउनलोड करो और यहां से बाय करो और यहां से सेल करो। सिंपल सी चीजें आपके लिए हो गई हैं। अब देखो, अब Demat Account के अंदर क्या-क्या चीजें हम कर सकते हैं दोस्तों। देखो, आपको सबसे पहले एक Demat Account खुलता है। Demat Account, ये बहुत ध्यान दिमाग से सुनना। देखो, इसका मुझे पता है अभी आपको, उम, इसका कुछ यूज नहीं आएगा, कि इस थ्योरी का यूज नहीं आएगा, लेकिन जो हम काम करने वाले हैं ना उसके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए, मेरा तो ये मानना है, ठीक है। एक ये होता है Demat Account, ये, ये होगी Demat Account, और Demat Account के अंदर ही एक अकाउंट और खुलता है, उसको कहते हैं ट्रेडिंग अकाउंट। ट्रेडिंग अकाउंट, ठीक है, ये दिमाग से सुनना। एक जो होता है Demat Account, एक होता है ट्रेडिंग अकाउंट। ये Demat Account जब आप खोलोगे तभी आपका ट्रेडिंग अकाउंट भी खुल जाता है। तो मैं बताता हूँ Demat Account क्या होता है। Demat Account दोस्तों वो होता है जिसके अंदर आपके शेयर जो हैं रखे रहते हैं। मतलब आपने मान लीजिए कोई भी, जैसे रिलायंस के आपने शेयर खरीद लिए, विप्रो का आपने शेयर खरीद लिए, तो वो सारे शेयर, जैसे आपने हजार शेयर खरीद रखे हैं तो वो सारे शेयर Demat Account के अंदर बिल्कुल सेफ रहेंगे, अच्छी तरीके से यहाँ पर रखे रहेंगे, ठीक है। लेकिन आप जो खरीदोगे, जो आपका पैसा लगा है उसको खरीदने में, जो आपने पैसा दिया है वो देते हो आप ट्रेडिंग अकाउंट से, ठीक है। जो पैसा जो रखा रहता है वो ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर रखा रहता है, और जो शेयर आपके खरीदते हो बेचते हो वो सारे शेयर आपके Demat Account के अंदर होते हैं। ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। अब ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर पैसा कैसे जाता है? ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर पैसा जाता है आपके बैंक अकाउंट से। आपका जो बैंक अकाउंट होगा उससे आप ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर पैसा डालोगे, फिर ये ट्रेडिंग अकाउंट से आप Demat Account से मतलब कि कोई भी शेयर खरीदोगे तो वो Demat Account के अंदर चला जाएगा। I hope इतना बात आपको समझ आई होगी, ठीक है। करना कुछ नहीं, देखो <clears throat> मैं आपको बताता हूँ जो Demat Account है ना, देखो Demat Account जैसे सबसे बढ़िया जो जिसमें मैं यूज करता हूं उसको कहते हैं धन ऐप। धन एप्लीकेशन के अंदर मैं Demat Account use करता हूं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मैं आपको बताता हूं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पर क्लिक करोगे ना, सिंपल है, दो तीन प्रोसेस होते हैं, कुछ नहीं, बहुत सिंपल है। जैसे लिंक पर क्लिक करोगे, अपना फोन नंबर डालोगे, सबसे पहले अपना फोन नंबर डाल दिया, उस राइट फोन नंबर डालना जिससे कि आपका ओटीपी आएगा उसके ऊपर, और वो सही होना चाहिए बिल्कुल। ओटीपी डाल दिया, ठीक है। उसके बाद कुछ नहीं, बस वो कहेगा कि भाई आप, आप आपका स्टूडेंट हो, कौन हो, कितनी आपकी सैलरी है, क्या करते हो, कुछ नहीं करते हो, इस तरीके की दो तीन फॉर्म वो चीज़ आएंगी, फिल कर देना उनको सिंपली, ठीक है। बस अपना पैन कार्ड और अपना आधार कार्ड बिल्कुल साथ लेके बैठना, ठीक है, जिससे कि आपको पैन कार्ड नंबर डालना पड़ेगा, आधार कार्ड नंबर डालना पड़ेगा, उसके बाद आपका Demat Account open हो जाएगा दोस्तों, बहुत ही सिंपल तरीके से, ठीक है। उसके अंदर एक चीज और होगी, आपको अपनी बैंक की डिटेल डालनी होगी। बैंक की डिटेल वो डालना जो आप, जिससे आप पैसा इसके अंदर ट्रांसफर करो, ठीक है, जिससे आपका ट्रेडिंग अकाउंट खुलेगा, ठीक है। बैंक की डिटेल बिल्कुल सही डालना जिससे आप पैसा इसके अंदर लेना है और देना है, ठीक है। तो बैंक की डिटेल डाल लेनी है, और हाँ सिक्स मंथ का आपको स्टेटमेंट डालना पड़ेगा। स्टेटमेंट क्या होता है समझा देता हूं। आप कोई भी बैंक जिसके अंदर आपका खाता है उसका छह महीने का पिछले की ट्रांजैक्शन का स्टेटमेंट की पीडीएफ निकल जाएगी ऐप के अंदर ही, आपके बैंक अकाउंट के ऐप के अंदर ही। तो वहां से आप सिंपल ये अपना धन के अंदर एप्लीकेशन के अंदर अपना Demat Account रजिस्टर कर लेना, ठीक है। अब इतनी बात समझ आ गई, आपके धन के अंदर हो गया, ये होता है धन क्या है, Demat Account है, ठीक है। बहुत सारे Demat Account देते हैं, जेरोधा है, काइट है, अपस्टॉक है, ग्रो है, सब Demat Account है।
इसके अंदर सबसे पहले खाता खोल लिया अपना। खाता कैसे खोलना है मैंने आपको बता दिया। सिंपल फोन नंबर डालना है, आधार कार्ड, पैन कार्ड डालना है, थोड़ी सी डिटेल डालनी है अपनी और बैंक डिटेल डाल के अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। जैसे आपका रजिस्ट्रेशन होगा तभी आपका थोड़ा से टाइम में एक से दो दिन के अंदर आपका जो ऑप्शन ट्रेडिंग वाला भी सारा कुछ खुल जाएगा। दो से तीन दिन लग जाएंगे इस प्रोसेस के अंदर। अपनी फोटो वोटो ली जाती है, डिजिटल सिग्नेचर होते हैं, आप उंगली से सिग्नेचर कर देना, ठीक है। तो दो से तीन दिन के अंदर ये खुल जाता है। अब होता क्या है, सबसे पहले जब आपने बैंक अकाउंट, अब जब ये Demat Account ओपन हो जाएगा तो आपका जो ट्रेडिंग अकाउंट होगा ना, आप देखोगे कि Demat Account के अंदर एक भी रुपया नहीं पड़ा है, जीरो रुपये होंगे। तो आप क्या करोगे, जो आपने बैंक अकाउंट ऐड कराया है ना इसके अंदर, उससे आप इसके अंदर पैसा ऐड करोगे। मान लीजिए आपने दस हजार रुपये इसके अंदर ऐड करे, तो जो दस हजार रुपये हैं वो ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर पहुंच जाएंगे। अब मान लीजिए आपने कोई भी एक शेयर खरीदा, कोई भी शेयर को आपने बाय करा, तो बाय करने के बाद आपने सोचा लॉन्ग टर्म के लिए रखूंगा इसे, एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, कभी भी रखोगे, बाय करते ही वो शेयर आपका Demat Account में दिखने लगेगा कि भैया पोजीशन आपकी ओपन है, पोजीशन आपकी ओपन है और वो शेयर आपके पास आ गया। तो ये पूरा जो प्रोसेस होता है ना, किसी भी शेयर को खरीदना, किसी भी शेयर को बेचना, ये सारा कुछ Demat Account के अंदर होता है। इसलिए Demat Account इंपॉर्टेंट है अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो तो, ठीक है। तो Demat Account खुलवाने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन है, वहां से आप खोल लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आ रही है, ठीक है। इतना ही सिंपल सा प्रोसेस होता है Demat Account का। अब देखो <clears throat> आपको करना क्या है अभी, आज आपको सबसे पहले अपना Demat Account ओपन कर लेना है, ठीक है। अगर आपका Demat Account नहीं है तो सबसे पहले Demat Account को ओपन कर लो, बहुत सिंपल प्रोसेस है, इजीली कर लोगे। जब आपका Demat Account ओपन हो जाएगा एक सौ दो दिन के प्रोसेस के अंदर, तो सिंपली है, कभी-कभी ऐसा हो जाता है आपकी जो एप्लीकेशन है रिजेक्ट हो जाती है। तो अगर वो रिजेक्ट हो जाती है तो आपने कुछ गलती करी है, या तो आपने सिग्नेचर सही नहीं करा, हो सकता है आपने फोटो अपना सही से नहीं क्लिक करा, तो दो तीन गलती की वजह से वो Demat Account रिजेक्ट हो सकता है। तो आप रिजेक्ट हो जाए तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, दोबारा से अप्लाई कर लेना। एक से दो दिन के अंदर आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। जैसे आपका अकाउंट ओपन होगा ना, तो आपका सारा कुछ उसके अंदर आपको दिखेगा कि आपके सारे शेयर आ रहे होंगे खरीदने के लिए, बेचने के लिए, आपके म्यूचुअल फंड आ रहे होंगे वहां पे, एसआईपी कर सकते हो आप, सारा कुछ आ रहा होगा, ठीक है। तो वहां से आप सारी चीजें कर सकते हो। आगे का जो प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा ना, तो वो Demat Account के अंदर ही होगा दोस्तों, क्योंकि मैं अब आपको अब बताऊंगा कि भाई Demat Account के अंदर जैसे कि आप कोई भी शेयर है उसको अगर आपको खरीदना है, बेचना है, तो उसको सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कि भाई मुझे शेयर को खरीदना है या बेचना है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले चार्ट को देखना पड़ेगा। चार्ट कैसे देखोगे, सारा कुछ Demat Account के अंदर ही आप देखोगे। तो Demat Account सबसे इंपॉर्टेंट है, पहले Demat Account खुलवा लो जल्दी से। Demat Account खोलने के बाद जो जो चीजें मैं आपको बताऊंगा वो सारी कुछ इसके अंदर आपको देखनी है, सीखनी है, ठीक है। तो Demat Account कुछ नहीं है, बस एक जगह है जिसके ऊपर आप कोई भी शेयर को सेल करते हो, बाय करते हो, ट्रेडिंग करते हो, सारा कुछ आप Demat Account के अंदर करते हो। तो Demat Account सबसे इंपॉर्टेंट है, जल्दी खुलवा लीजिए। और फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप अब जो Demat Account आपका खुल जाएगा तो उसके अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं, क्या आपको बाय करना होता है, कैसे सेल करना होता है, कैसे आपका, अ, कोई भी एक ट्रेड लगती है, कैसे आपको चार्ट देखना है, चार्ट के अंदर जो कैंडलस्टिक होती हैं, वो सपोर्ट, रेजिस्टेंट, ट्रेंड लाइन, सब कुछ मैं आपको सिखाऊंगा, क्योंकि 90 डेज तक ये कोर्स जाने वाला है दोस्तों, 90 डेज तक। तो आप सोचो 90 डेज के अंदर मैं आपको कितना कुछ सिखाने वाला हूं बिल्कुल फ्री में। तो चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जल्दी से अपना Demat Account ओपन करवा लीजिए, बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करना, Demat Account सबसे इंपॉर्टेंट है। ओके दोस्तों, तो ठीक है, Demat Account आप ओपन करवा लीजिए। Thank.